कव प्योग में ग्राम पंचायत को पढ़ेंगे ग्राम पंचायत क्या है गटन क्या है योगेता है क्या है तथा क्या कार्या करती है सबसे पहले ग्राम पंचायत का अर्थ ग्राम पंचायत यानि गाहों की पंचायत जैसे ग्राम पंचायत ग्राम सभा की कार्य कारिनी होती है इसका चुनाव ग्राम सबा के सदस्यों से होता है यह पंचायती राज प्रणाली में गाव यह छोटे कस्वों के इस्तर पर होती है ग्राम सबा होती है जो भारत के इस्थानिय स्वसाशन का प्रमुख अंग है इस्थानिय स्वसाशन का प्रमुख अंग है जिसका मुख्या सरपंच होता है मुख्या सरपंच होता है सरपंच होता है जो ग्राम सबा द्वारा चुना होता है सरवोज प्रतिनिदी होता है इसके अतरिक इसमें प्रदान तथा उप्रदान होते है जिसमें कम से कम 31 और अधिक से अधिक 60 सदस्या हो सकते हैं ग्राम पंचायत में अब है ग्राम पंचायत का ग्राम पंचायत की योगेता है ग्राम पंचायत का सदस्या बढ़ने के लिए उसमें कौन-कौन सी योगेता है होनी चाहिए योगेता है सबसे पहले उसकी आयू 21 वर्स वह 21 वर्स का होना चाहिए वह 21 वर्स का होना चाहिए फिर है सेकेंड है वह बारत का नागरिक होने के साथ के साथ इस्थानिय सदस्य होना चाहिए इस्थानिय सदस्य हो फिर है वह दिवालिया तथा पागल ना हो दिवालिया तथा पागल ना हो फिर है वह राज्य के किसी भी लाबकारी पद पर लाबकारी पद पर कार्य न करता हो यानि किसी भी सरकारी नोकरी में नहीं होना चाहिए उसके बाद है योगिता के बाद है इसका गठन कैसे होता है अब है ग्राम पंचायत का गठन मुख्या उप मुख्या और वाड के जितने भी सदस्य चुनवय होते हैं जिनको जनता चुनकर वेज दिये अपने मतो द्वारा वह सदस्य मिलकर ग्राम पंचायत का गठन करते हैं यह सब जैसे सरपंच फिर है प्रदान उप प्रदान तता वाड मेंबर यह सब मिलकर ग्राम पंचायत का गठन करते तता निर्मान करते हैं तब पच्छाते ग्राम पंचायत की कार्य कौन-कौन से कार्य ग्राम पंचायत क्या-क्या करती है गाउम में ग्राम पंचायद के कारिया ग्राम पंचायद के कारिया में सबसे पहले वहाँ गाओं के विकास के कारिया करता है जैसे गली, महलो तथा कस्बे की देखबाल करना, साब सपाई की ववस्ता करना यह सब कारिया ग्राम पंचायद करती है गाउं के ग्राम सबा की संपती की देखपाल ग्राम पंचायत करता है मृत्वक पशुओं के इस्थान की विवस्ता ग्राम पंचायत करता है तत पर शाथ जन्म तथा जन्म मरन तथा विवाह के पंजीकरन की विवस्ता ग्राम पंचायत करता है फिर है चिकिस्ता तथा डॉक्टरी सहायता का प्रबंध ग्राम पंचायत करता है उसके पशात है गाओं में मेले प्रदशनी तथा जो भी मेले लगाया जाता है उनकी व्यवस्ता ग्राम पंचायत द्वारा की जाती है फिर है गाओं को सरकारी योजनाओं को लाभानवित ग्राम पंचायत द्वारा करवाया जाता है गाओं में जनकर्ना का कार्य ग्राम पंचायत द्वारा किया जाता है इसके अलावा बहुत से कार्य ऐसे हैं जो ग्राम पंचायत द्वारा निर्धारित किये जाता है तथा ग् काव में विकास का कार्य ग्राम माध्यम से किया जाथ इसलिए वह ग्राम पंचाइथ ऐसा माध्यमें जो गायों में विकास का कार्य करती है। कि दन्यवाद